प्रेंट्स आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने टेलीग्राम अकाउंट को पर्मानेंट डिलीट कर सकते हैं इसके लिए प्रेंट्स आप अपने टेलीग्राम अकाउंट को यहां से ओपन कर लें ओपेन करने के बाद कुछ इसा इंटरफेस आएगा इसके बाद आपको यहां से थ्री डॉट पे किलिक करना है थ्री डॉट पे किलिक करने के बाद आपको यहां पे एक ओप्शन दिखेगा शेटिंग का तो आपको शेटिंग वाले ओप्शन पे किलिक कर देना है क्लिक करने के बाद friends आपको नीची की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और आपको यहां पर एक option दिखेगा privacy and security का यह वाला option देख सकते हैं friends तो आपको यहां से इसे क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद friends आपको यहां पर नीची की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पर एक option दिखेगा delete my account का तो आपको यहाँ से इसे click करना है click करने के बाद prints देख सकते हैं यह जो आपका account है आप एक one month, three month, six month और one year का option है अगर आप यहाँ पर one month को select कर देते हैं one month को select करने के बाद अगर आप prints इसे एक महिने तक इस account को open नहीं करेंगे यह automatic delete हो जाएगा और यदि आप इस account को तुरंट से delete करना चाहते हैं एक महिने का wait नहीं करना चाहते हैं तो दूसरा option भी available है आप इसी app से इसे permanent भी delete कर सकते हैं तुरंट में तो चलिए दूसरा option क्या है देखते हैं इसके लिए हम इसे यहां से back कर लेते हैं और एक बार back कर लेता है इसके बाद फ्रेंट्स देखिए यह telegram का first page है इसके लिए आप यहां से three dot पर क्लिक करने के बाद फ्रेंट्स आपको यहां से setting में चले जाना है शेटिंग में जाने के बाद फ्रेंट्स आपको नीचे के तरफ स्क्रॉल करना है और आपको यहां पर देखिए नीचे में तीन option है ask a question, telegram fake और एक privacy policy तो आपको यह बीच वाला option है फ्रेंट्स टेलीग्राम FAQ आपको इसे पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद फ्रेंट्स देखिए आपको यहां पर धेर साला option मिल जाएगा तो देखिए यहां पर सबसे उपर में जो लिखावा है general का और इसे नीचे के तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहां पर टेलीग्राम बेसिक लिखावा है group and channel user name इसके बाद यहां पर option नीचे security का और इसके बाद है यहां पर secret chats का और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहां पर एक option दिखेगा friends your account का तो इस your account वाले option में ही एक option और दिखेगा friends आपको यहां पर देखेगा यह वाला क्लिक करने के बाद friends आपको यहां पर देखेगा उपर में लिखा है how do I delete my account तो आपको यह सबको नहीं पढ़ना है यहां पर एक option यह blue color में दिख रहा है deactivation page तो आपको इस deactivation page पर क्लिक करना है इसके बाद आपको प्रेंट्स यहां पर आपका सबसे पहले country code आपको डाल देना है तो चलिए मैं अपना country code पहले डाल देता हूं प्लस 91 है प्रेंट्स तो हम यहां से अपना country code पहले डाल देते हैं प्लस 91 और उसके बाद हम यहां से अपना mobile number डाल देते हैं तो देख सकते हैं फ्रेंट्स मैं अपना यहां पर mobile number डाल दिया mobile number डालने के बाद फ्रेंट्स आपको यहां पर नेस्ट पे click कर देना है तो चलिए मैं नेस्ट वाले option पे click कर दिया और इसके बाद friends आपको यहाँ पे एक code आएगा confirmation code तो आपको यहाँ पे confirmation code पे क्या डालना है इसके लिए आपको यहाँ से अपने whatsapp को telegram को open कर देना है तो देख Newrag Airmen कर देकिए friends हमारे telegram पे यहाँ पर एक मेसेज आया है बेव लॉगिन कोड तो आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद देखें यहाँ पर कोड लिखा हुआ है लॉगिंग कोड 84122 तो आप देख सकते हैं प्रेंट ये लॉगिंग कोड 84122 लॉग डू नाट गीब दिस कोड एनिवन दिखावा है तो चलिए मैं इसी कोड को वहां पर डाल देता हूँ 84122 को देखें मैं यहां पर डाल देता हूँ कोड को 84122 और इस तरह से यहां पर रिमेंबर में अगर आपको याद रखना है तो यहां पर क्लिक कर दें और इसके बाद आपको यहां से साइन इन पर कर दें तो इन्वालिट कनफर्मेशन कोड जो है वह इन्वालिट बता रहा है तो चलिए हम दुबारा से देख लेते हैं मारा जो कोड हैं देखे फ्रेंस हमारा जो कोड है यह बाला को डेफ्रेंस डिस इच यह जो लोगिण कोड है यहां पर लिखावा यह नीचे में आप देख सकते हैं यह वाला development तो वही है हमारा login code तो हम यह वाला login code डालना है जो यह देख रहें नीचे में BBA5J3S तो चलिए हम इसको यहां से copy तो हो नहीं रहा है तो हम देख के लिख देते हैं BBA तो देख सकते हैं प्रेंट्स हम अपना जो यहां पर है डाल दिए confirmation code इसके बाद आपको यहां पर sign in पर click कर देना है sign in पर click करते हैं फ्रेंट्स आपको यहां पर देखिए option दिखा देगा delete your account और नीचे के तरफ scroll करना है scroll करने के बाद आपको यहां पर दिखा देगा why are you living आप account को क्यों छोड़ना चाहते हैं क्यों delete करना चाहते हैं अगर आपको रिजन देना चाहते हैं तो दे सकते हैं तो चलिए मैं यहां पर रिजन दे देता हूं I have no time तो मैंने यहां पर रिजन दे दिया I have no time मेरे पास समय नहीं है इसलिए मैं छोड़ना चाहता हूं इसके बाद friends आपको यहां पर delete my account का option दिख रहा है आपको इस पर जहां से click कर देना है click करने के बाद एक बार last में आपको are you sure क्या आप मतलब sure है कि आप account को delete करना चाहते हैं आपको warning मिलेगा please only delete your account if you no longer want to use telegram तो यहां पर बता रहा है कि जब आप इसे delete कर देंगे तो फिर दुबारा से login नहीं कर पाएंगे if you delete your account now फिर भी आप अपने account को delete करना चाहते हैं it may not be possible to sign up again for several days मतलब फिर आप इसे दुबारा से login sign in नहीं कर पाएंगे तो चलिए मुझे delete करना है तो मैं यहां पर click कर देता हूं yes delete my account पर और इस तरह से देखे friends हमारा जो account यहां पर your account was successfully deleted from our system come back तो इस तरह से icon जो हमारा friends permanently delete हो चुका है और आप मैं यहां से इसे back कर लेता हूं तो चलिए अगर friends आपको वीडियो अच्छी लगी है तो तो देखे friends हमारा जो telegram account जैसे हम open करने यह हमारा यहां से delete हो चुका है तो उमीदे friends आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपको सब कुछ समझ में भी आया होगा कि कैसे आपको अपने telegram account को delete करने हैं अगर आपको कोई सवाल या कोई topic वीडियो चाहिए तो आप हमें comment करके जरूर बताएं